स्वपन शास्रे के अनुसार सपने में दूद देखना एक शुप सपना माना जाता है क्योंकि इस अपना उस इंसान के जीवन में चल रही परिस्तिती और भविश्य से जुड़े का इंकीम्ती संकेत देता है। इसलिए इस वीडियो के माध्यम से हम दूद से जुड़े कुछ ऐसे कॉमन सपनों पर बात करेंगे जो एक इंसान देखता है और अगर आपको दूद से जुड़ा कोई अलग सपना दिखाई देता है तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। जैसे अगर आप सपने में दूद देखते हैं तो यह सपना सवर्स संकेत करता है कि आने वाला समय आपके लिए शुब होने वाला है क्यूंकि आपकी तरक्की के नए-णए रास्ते खुलने वाले हैं। यह भी कहा जा सकता है कि आपकी आमधनी बढ़ने के और भी कई स्त्रोथ यानि सोर्सस बढ़ने वाले हैं जो आपके जीवन में आर्थिक प्रगती को बढ़ावा देगा और आप एक बहतर जीवन जीना शुरू कर देंगे। और अगर आप सपने में खुद को या किसी अन्य वक्ति को दूद कीते हुए देखते हैं तो यह सपना आपके स्वास्ते के बारे में कुछ संकेत करता है कि आने वाले समय में आपका स्वास्ते और भी अधिक मजबूत और हश्ट पुष्ट भेने वाला है यानि आपको सपना आपके फोश्त स्वास्ते के और संकेत करता है और अगर आप सपने में दूस से भरावा बड़तन देखते हैं तो यह सपना आपके घर आने वाले किसी शुप समाचार की तरफ इशारा करता है जिसके आने के बाद आपका घर परिवार खुशियों और सुप में रखी ही नहीं है और अगर आप सपने में दूद में खुद को या किसी अन्य वक्ति को शक्कर मुलाते हुए देखते हैं तो यह सपना किसी ऐसे इंसान के आपके जीवन में आने के और संकेत करता है जिसके आने के बाद आपका संसार प्यार और खुशियों से भर जाए का यानि यह इंसान या यह नया मेंबर आपके जीवन में मुठास बहने का काम करने वाला है जिसके बाद आप अपने अंदर कुछ बद्लाव भी मिल्सूस करने वाले हैं और अगर आप सपने में दूद्ध उबालते हुए देखते हैं तो यह सपना इस और संकेट करता है कि याने वाल समय में आपको अपने आपको कारोबार में तरक की देखने को मिलने वारी मिलए यानि आप अपने कारोबार में ऐसे नए-ञाप और प्लाइनिंग को आड़ करने वाली हैं जिसके बाद आपका कारोबार सफल्ता की उचाईयों को छुएगा इसके लावा सपनी का एक मतलब ये भी होता है कि आप किसी नए बिजनस की शुरुआत भी कर सकते हैं और अगर आप सपने में दूद्ध उबलकर निकलते हुए देखते हैं यानि दूद्ध को बटन से बाहर निकलते हुए देखते हैं तो ये सपना इस और संकेत करता है कि आपके जीवन में से भी कठीनाईया इस प्रकार निकलने वाली हैं जिससे आप भी अच्चम्बे में रहने वाले हैं कि ये किस तरह का चमतकार आपको देखने को मिला है क्योंकि आपको इन मुसीबतों से निकलने के लिए किसी भी प्रकार का कोई प्रयास नहीं करना पड़ेगा इसके अलावा ये सपना आपके जीवन में से नेगिटिविटी के खत्म होने और पॉजटिविटी के आने की और भी इशारा करता है और अगर आप सपने में दूद बेटे हुए देखते हैं चाहे वो आपके हास से गलास का छूटना हो ये किसी भी प्रकार से तो इस सपने का मतलब ये होता है कि अगर आप अपना ध्यान भक्ती की तरफ नहीं लगा रहे हैं या फिर आपका ध्यान उस और स्टेबल नहीं हो पा रहा है तो ये देवताओं की तरफ से मिलने वाला एक संकेत है कि आपको अपना ध्यान भक्ती की तरफ भी लगाना चाहिए क्यूंकि चाहे आप माने या ना माने लेकिन भक्ती ही शक्ती है जो आपके जीवन को सही तरह से चलने और चलाने दोनों में मदद करती है और अगर आप सपने में दूर्ट को फट्ते हुए देखते हैं तो ये सपना आपको अपने स्वास्ते पर थोड़ा धान रखने की सलहा देता है क्यूंकि आजकल आप खुद के लिए समय नहीं निकाल पा रहे हैं और अगर समय है भी तो खुद पर धान नहीं दे पा रही हैं तो इस सपने को आप एक अच्छी सलह के रूप में लेगे